बहुत जट्चे त्रजिस्ट्रिक गोटाले मामले में मुख्य आरोपी के रूप में लंबे समय से देहरादून सुद्धोवाला जेल में बंद नामी अदिवक्ता, कमल विर्मानी और दल्चन सिंग को आफरकार ने निताल हाई कूट से शर्तों के आधार पर जमानत मिल गई बता दें कि कोट के आदेश पत्र में तेहरा मुख्य बिंदूों को दर्शाया गया जिन में से कुछ मुख्य इस प्रकार हैं बर्तमान आवे दंकर्टा पुलिस्त स्टेशन कोटवाली देरा दूर में पंजिद्रत केस अपराद संख्या 281 बटे 2023 के संबंद में नियमित जमानत के लिए दंड प्रक्रिया सहिता 1973 की धारा 449 के तहर दायर किया गया साथी आवे दंकर्टा के अनुसार आरोपी दल्चन सेंग और कमल विर्मानी अपराद के लिए नयाई के रासत में हैं साथी आरोपियों परभातिय दंड सहिता 1807 की धारा 1202, 420, 466, 468 और धारा 471 में केस दर्ज की आ गया दरसल अभी ओजन पक्ष का मामला ये था कि देरादून में इस्थे काली भूमी या उन भूमियों के जूटे विक्रे पत्र बनाए गए हैं जुनके मालिक देरादून में नहीं रहती वयुकति जाली विक्रे विलेग को प्रजिस्टरार कारयाले देरादून में रखे गए मूल विक्रे विलेग से बदल दिया गया हालाकि इसके बाए जाज के दौरान अधिवक्ता अधित्सीम में तर्ग दिया कि लाइसेंस धारत को मौकित बयानों पर गिरफ्तार किया गया उन्होंने आगे कहा कि उनके कम्प्यूटर से कोई आपती जनक लेग बरामत नहीं हुआ साथी कति जाली विक्री विलेग को अभी तक किसी भी सक्षम नयायले के दौरा जाली घोशित नहीं किया गया बता दें कि आवेनिक देरदून का एक परिष्ट सदस्य है जो लगभग 27 वर्षों से मखालत कर रहा है और उसका करियर भी बेदाग रहा साथी 27 आठ दोहजार तेस सिन्याई के रासत में है हाला कि आरोप पत्र पहले ही दायर किया जा चुका है इसलिए सुबूतों के साथ शेड़ जार की कोई संभावना नहीं और इसी तरह कि भूमिका केक सेह अव्यूक्त इमरान एहमत को इसमें आएले के द्वारा पहले ही नियमित जमानत दी जा चुकी है